मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं आज है मिडवाइफरी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहां से एक आध क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल के वहां पर आपको लाल बटन दिखाई दे रखा होगा सब्सक्राइब का, उसको आप क्लिक कर कर सब्सक्राइब कर दें और पास में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोज की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखते हैं दोस्तों कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं हमारी एप्लीकेशन HTMK ACADEMY को डाउनलोड करना तो गूगल प्ले स्टोर से तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। यहां पर आप ANM, GNM, BSc nursing, NORCET जैसी अन्य एग्जाम की आप तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे मॉडल टेस्ट paper आपको मिलेंगे। यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड क्लासेस, लाइव क्लासेस, ऐसी क्लासेस आपको यहाँ पर मिलेगी और वो भी बिल्कुल एकदम कम में, बिल्कुल यानी कि कम यानी कि बिल्कुल एकदम बहुत कम प्राइस में। तो चलिए दोस्तों, है ना बहुत मस्त वाली एप्लीकेशन, आप तुरंत डाउनलोड करके एक बार प्रैक्टिस जरूर करिएगा। चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं अपन कौन कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बात कर लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन की। सबसे पहला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पर, क्वेश्चन का मतलब यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है world midwives day celebrated on, ठीक है, मिडवाइफ दिवस, विश्व दाई दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व दाई दिवस कब मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? वर्ल्ड मिडवाइफ्स डे कब मनाया जाता है? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है पांच मई। पांच मई को विश्व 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 दाई दिवस यानी कि मिडवाइफरी मिडवाइफरी दिवस मनाया जाता है, ठीक है, पांच मई को मिडवाइफरी दिवस मनाया जाता है। और बारह मई को क्या मनाया जाता है? बारह मई को जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है कौन सा? वर्ल्ड नर्सेस नर्सेस डे। समझ में आ गया, वर्ल्ड नर्सेस डे। और एक और एक जुलाई को क्या मनाया जाता है? एक जुलाई को क्या मनाया जाता है? World world doctors doctors day. समझ में आ गया, वर्ल्ड डॉक्टर्स डे, ठीक है, वर्ल्ड डॉक्टर्स डे, ठीक है। चलते अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहां पर क्वेश्चन में पूछना बताना world nurses day celebrated on, ठीक है, विश्व नर्स दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। विश्व नर्स दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बताओ यहाँ पर कब मनाया जाता है? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा इसका? फटाफट आपको आंसर देना है। विश्व नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व नर्स दिवस बारह मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बारह मई को मनाया जाता है। सात अप्रैल को क्या मनाया जाता है? सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ डे यानी कि विश्व विश्व स्वास्थ्य दिवस, ठीक है, क्या मनाया जाता है? स्वास्थ्य ठीक है, स्वास्थ्य दिवस, समझ में आ गया, दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को। और ये किसकी वजह से मनाया जाता है? क्योंकि सात अप्रैल को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। किसकी स्थापना हुई थी? डब्ल्यू एच ओ की। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। All are hormone secreted from pituitary gland except. दोस्तों जब आपको क्वेश्चन में एक्सेप्ट मिले तो आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को पढ़ना है। सभी पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित हार्मोन है सिवाय, कहने का मतलब तीन तो इसमें है पीयूष ग्रंथि से सिक्रेट होते हैं और एक पीयूष ग्रंथि से सिक्रेट नहीं होता है, तो वो कौन सा हार्मोन है? यहाँ पे बताइए सही आंसर कौन सा है? यहाँ पे सही आंसर है वो है डी प्रोजेस्ट्रॉन। देखो ये भी वहां से निकलता है, कहां पे? पीयूष ग्रंथि से, ये भी पीयूष ग्रंथि से निकलता है, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन पीयूष ग्रंथि से नहीं निकलता है। ये कहां से निकलता है? ये ओवेरी, किससे निकलता है? ये ओवेरी, ओवेरी यानी कि अंडाशय, ठीक है, अंडाशय के कौन से पार्ट से निकलता है? उसमें भी किससे निकलता है? ये कार्पस, कार्पस ल्यूटियम, समझ में आ गया, कार्पस ल्यूटियम, ठीक है। ऐसे ऐसे ओवेरी होती है, ऐसे ओवेरी होती है, ऐसे ओवेरी होती है, ऐसे इसमें अंडा होता है। ये अंडा बाहर निकलने के बाद में जो ये खोल बचता है इसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे अपन? इसे कहते हैं कार्पस ल्यूटियम। इससे निकलता क्या निकलता है? प्रोजेस्ट्रॉन। बाकी ये सब हार्मोन कहां से निकलते हैं? पिट्यूटरी, पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्रंथि यानी कि पीयूष ग्रंथि। कहां से निकलते हैं? पीयूष ग्रंथि से, ठीक है, पीयूष ग्रंथि से ये सब हार्मोन निकलते हैं। चलते हैं अपन देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बात करें यहाँ पर दोस्तों, progesterone hormone secreted from in non pregnant women, ठीक है, नॉन प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहां से बनता है? देखो यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहां पर पूछा है गैर गर्भवती महिलाओं में स्रावित होता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहां से बनता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है वो है कार्पस ल्यूटियम। देखो चाहे आपको यहाँ पर प्रेग्नेंट पूछे, प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट पूछे और नॉन प्रेग्नेंट पूछे, नॉन प्रेग्नेंट, ठीक है, नॉन प्रेग्नेंट, तो दोनों में कहां से होता है? ये दोनों में जो हार्मोन कहां से होता है? कार्पस, कार्पस ल्यूटियम से, ठीक है, समझ में आ गया, कार्पस ल्यूटियम से। ये कहां पर पाई जाती है? जो अंडा निकलने के बाद जो खोल बच जाता है, जो अंडा निकलने के बाद, जैसे अंडा निकल गया इसके बाद ये खोल बच जाता है किसमें? ओवेरी के अंदर, वहां से निकलता है कौन? प्रोजेस्ट्रॉन। अगर आप ये प्रोजेस्ट्रॉन कार्पस ल्यूटियम से अगर यहाँ गर्भावस्था की बात करें तो इसमें तीन महीने तक निकलता है, तीन महीने, ठीक है, समझ में आ गया, कितने तक निकलता है? तीन महीने तक निकलता है, किससे? कार्पस ल्यूटियम में। और फिर किसके, किससे निकलने लग जाता है गर्भावस्था में? फिर ये गर्भावस्था में किससे निकलने लग जाता है? ये निकलने लग जाता है प्लेसेंटा। समझ में आ गया किससे निकलता है फिर ये प्लेसेंटा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
बात कर लेते हैं यहाँ पर which hormone responsible for stimulating of follicles, ठीक है, फोलिकल्स के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, ठीक है, उत्तेजित करने के लिए जिम्मेदार है, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, फटाफट आप आंसर बता दीजिए, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताइए। जो फोलिकल्स होते हैं, ऐसे छोटे छोटे फोलिकल्स होते हैं, इनको बड़ा करने के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, तो इसके लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, यहाँ पर सही आंसर होगा वो होगा एफएसएच, ठीक है, फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये फोलिकल को बड़ा करता है। और एलएच का काम क्या है, एलएच का जो काम है वो क्या है, फोलिकल को फोड़ना, ठीक है, यानी कि रप्चर करना, ठीक है, समझ में आ गया, रप्चर करना, किसको, एलएच क्या काम करता है, रप्चर, और ये बड़ा करता है। और ऑक्सीटोसिन हार्मोन का क्या काम है, ये मिल्क को निकालता है, समझ में आ गया, मिल्क को निकालता है। जो स्तन होता है ना, दूध, स्तन, ठीक है, स्तन, ऐसे स्तन होते हैं ना, स्तन, ठीक है, स्तन से जो ब्रेस्ट से क्या होता है, ये ब्रेस्ट से मिल्क को निकालता है। जो स्तन होते हैं स्तन से क्या निकालता है, ये मिल्क को निकालता है। कौन, ऑक्सीटोसिन, समझ में आ गया। चलो चलते हैं अपन, देख लेते हैं अपन next question. All are not hypothalamus hormone except, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। यहाँ पर क्वेश्चन में आपसे अगर एक्सेप्ट पूछे जाए तो आप कंफ्यूज मत हो जाना, बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी हाइपोथैलेमस हार्मोन है सिवाय, ठीक है, सभी हाइपोथैलेमस हार्मोन है, सॉरी सभी हाइपोथैलेमस हार्मोन नहीं है, यहाँ पर नहीं है। देखो मैंने भी जल्दबाजी में गलत पढ़ लिया था, ऐसे आप भी जल्दबाजी में गलत मत पढ़ लेना, ठीक है। सभी हाइपोथैलेमस हार्मोन है सिवाय, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा बताओ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर सही आंसर है वो है गोनेडोट्रोपिन। देखो यहाँ पर नोट पूछा है इसलिए ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ले भी, ये भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर फिर पूछा है एक्सेप्ट, तो गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन ये किसका है, ये है हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस ध्यान रख लेना, हाइपोथैलेमस ये किसका है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड का है, ये भी पिट्यूटरी ग्लैंड का है, और ये किसका है, ये ओवेरी का हार्मोन है। किसका ये, ओवेरी का हार्मोन है। तो यहाँ पर सही आंसर कौन सा होगा हमारा, होगा सी वाला। चलो चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। Oestrogen hormone secreted from, oestrogen hormone स्रावित होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन कहां से बनता है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप कंफ्यूजन मत हो जाना, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एस्ट्रोजन हार्मोन कहां से बनता है, तो ये कहां से बनता है, ग्राफियन फोलिकल, ठीक है, किससे बनता है ये, ग्राफियन फोलिकल। देखो आपको मैं ऐसे ओवेरी बताता हूँ, ये ओवेरी होती है, इसमें क्या होता है, ऐसे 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 अंडे बनते हैं, ये अंडा बाहर निकल गया फूट के ऐसे ये खोल बच जाता है। तो ये जो छोटे छोटे फोलिकल्स होते हैं, ठीक है, ये छोटे छोटे फोलिकल्स होते हैं, इन्हें हम प्रीमोडियल, प्रीमोडियल फोलिकल के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से, प्रीमोडियल फोलिकल के नाम से।
तो ये जो यह जो फोलिकल्स होते हैं इनसे निकलता है, कौन निकलता है? ग्राफियन फोलिकल, और इनसे निकलता है कौन? एस्ट्रोजन। समझ में आ गया? एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन यहां से निकलता है। प्रेगनेंसी में ये प्लेसेंटा से निकलता है। प्रेगनेंसी में कहां से निकलता है? ये प्लेसेंटा से निकलता है। समझ में आ गया? कहां से बनता है ये? प्रेग्नेंट में, जो प्रेग्नेंट होती है उसमें कहां पर बनता है ये? प्लेसेंटा से बनता है। चलते हैं अपन देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, देखो क्वेश्चन में पूछा है ऑब्स्टेट्रिक is, ये मिडवाइफरी यानी कि जो ANM के विद्यार्थी हैं उनके लिए काफी महत्वपूर्ण है। ऑब्स्टेट्रिक is, obstetric क्या होती है? ऐसे कई बार क्या छोटी छोटी टर्म्स आ जाती है, फिर अपन उनको समझ नहीं पाते एग्जाम में, चाहे अपन को कितना भी वो पढ़ा हो। तो ऑब्स्टेट्रिक क्या होती है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, आपको आंसर का जवाब देना है। यहाँ पे जो आंसर है वो है, वो कौन सा है यहाँ पर? Study of fertilization and to development of embryo, ठीक है, ये समझ में आ गया, ये इसका सही आंसर है। भ्रूण के विकास और प्रसव के निषेचन के अध्ययन को क्या कहते हैं अपन, इसको कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे, ऑब्स्टेट्रिक, यानी कि भ्रूण का विकास होना, फर्टिलाइजेशन होना और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का अध्ययन करना, ये सब कहलाता है ऑब्स्टेट्रिक। अगर यहाँ पर बात करें स्टडी ऑफ फीमेल डिजीज, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है गायनेकोलॉजी। समझ में आ गया, इसका मतलब होता है गायनेकोलॉजी, ठीक है। तो स्टडी ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ये नहीं है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन तो हम तो स्टडी किसमें कर सकते हैं, इस पे भी हम कह सकते हैं इसे गायनेकोलॉजी। समझ में आ गया, गायनेकोलॉजी, ठीक है, या फिर एनाटॉमी फिजियोलॉजी। लेकिन यहाँ पर जो अपना इंपॉर्टेंट है वो है यहाँ पर बी वाला आंसर। चलो चलते हैं अपन। All are external reproductive organ of female except, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। All are external reproductive organ of female except, सभी महिला के बाह्य प्रजनन अंग है सिवाय, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यानी कि एक को छोड़कर सभी महिला के बाह्य प्रजनन अंग है। तो यहाँ पर बताइए सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, ये बहुत ही कंफ्यूजन क्वेश्चन है, आप इसको जरूर आपको इसको गलत कर सकते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर है वो है वेजाइना यानी कि योनि, ठीक है, योनि। देखो मैं क्या आपको, आपको बताता हूँ, योनि जो ये, ये क्या है, ये बाह्य अंग नहीं है। देखो ऐसे क्या होता है, ऐसे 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 क्या होती है, यहाँ पर होता है एनस, और ये ऐसे पूरी होता है, ये क्या होता है योनि, ये, ये होता है वेजाइना। लेकिन इसमें भी क्या होता है, ये लेबिया माइनोरा है, ये लेबिया मेजोरा है, और ये लेबिया, इसके अंदर ये लेबिया माइनोरा है, ये लेबिया माइनोरा है, और ये है योनि द्वार। समझ में आ गया, ये है योनि द्वार, और ये अपना यूरेथ्रा, और ये है क्लाइटोरिस, ठीक है। और ये ऐसे ऐसे क्या होते हैं, इसे कहते हैं अपन प्यूबिक हेयर। क्या कहते हैं इसे अपन, प्यूबिक हेयर। और जो योनि द्वार होता है ये एक लेयर से ढका होता है, उसका नाम है हाइमन। क्या है उसका नाम, उसका नाम है हाइमन। समझ में आ गया, उसका नाम है हाइमन। जो कुंवारी लड़कियां होती है यानी उनके अंदर ये क्या होता है, कवर करके रखता है। लेकिन आजकल जो साइकिल चलाने से उनसे ये ब्रेक हो जाता है।
ठीक है, तो यहाँ पर देखो योनि है ना, जो वेजाइना है, ये बाह्य ऑर्गन नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये जो इसमें अगर इसकी जगह योनि की जगह क्या आता है, वेजाइनल, वेजाइनल ओपनिंग, ओपनिंग, ठीक है, वेजाइनल ओपनिंग आता, तो इसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे अपन, इसे कहते हैं अपन बाह्य ऑर्गन। वेजाइना क्या है, ऐसे अंदर की तरफ होती है, ठीक है, ये तो ओपनिंग है, ये ऐसे ओपनिंग है, इसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं अपन, इसे कहते हैं अपन वेजाइना। समझ में आ गया। तो ये काफी चीज है, ये ऐसी होती है वेजाइना, ऐसे होती है, ये यूरेथ्रल ओपनिंग होती है, जो अंदर की तरफ जो ओपनिंग होती है ऐसे, उसे कहते हैं अपन वेजाइना। ये सिर्फ वेजाइनल द्वार है। समझ में आ गया। चलो ठीक है, चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। Which female organ homologous to male penis, यानी कि कौन सा महिला का अंग समजात पुरुष लिंग के समान है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो पुरुष का जो पेनिस है, यानी पुरुष का जो लिंग है, उसके समान कौन सा महिला का ऑर्गन है। तो कौन सा है यहाँ पर बता दीजिए आप सही आंसर, इसको फटाफट आंसर बता दीजिए। उससे सही आंसर कौन सा होगा अपना यहाँ पर, ये है क्लाइटोरिस। मैंने अभी आपको बताया था ये ऐसे क्या होती है, वेजाइना होती है, ये लेबिया माइन, ये लेबिया मेजोरा, ये लेबिया माइनोरा, ये लेबिया माइनोरा, और ये यहाँ पर होता है, क्या होता है यहाँ पर, क्लाइटोरिस। और यहाँ पर ऐसे ऐसे क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं ऐसे ऐसे, और यहाँ पर ये, ये वाला ये होता है वेजाइना, ठीक है। और ये यहाँ पर, तो ये जो अंग है ये किसके, मेल के पेनिस के समान होता है। इसका नाम क्या है, इसका नाम है क्लाइटोरिस। समझ में आ गया, क्लाइटोरिस। और ये मेल के क्या है, ये मेल के पेनिस के समान होता है। जो मेल का जो पेनिस है ना उसके समान होता है। कौन, ये मेल के पेनिस के समान होता है। कौन, ये होता है क्लाइटोरिस। समझ में आ गया, जो मेल का जो पेनिस है उसके समान होता है क्लाइटोरिस। क्यों, क्योंकि यहां से उत्तेजनाएं मिलती है। समझ में आ गया। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, first time pubic hair comes in female is known as. दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि फर्स्ट टाइम प्यूबिक हेयर आना, महिलाओं में पहली बार प्यूबिक हेयर आने को कहते हैं, यानी कि महिलाओं में जो प्यूबिक हेयर आना उसे क्या कहते हैं, पहली बार जो प्यूबिक हेयर आते हैं उसे क्या कहते हैं। प्यूबिक हेयर जानते हो ना, प्यूबिक हेयर जो अभी मैंने आपको बताया था, ये ऐसे वेजाइना है और वेजाइना ये लेबिया मेजोरा, ये लेबिया माइनोरा, ठीक है, लेबिया माइनोरा, और ये वेजाइनल ओपनिंग, और ये यूरेथ्रा, और ये क्लाइटोरिस। तो इसके यहाँ पर जो चारों तरफ जो हेयर्स आते हैं इसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे अपन, प्यूबिक हेयर। क्या कहते हैं इसे अपन, प्यूबिक हेयर। तो इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं अपन एडेनार्की। क्या कहते हैं इसे, एडेनार्की। थेलार्की किसे कहते हैं अपन, जब ब्रेस्ट बड, ठीक है, जब ब्रेस्ट बड क्या होते हैं, बढ़ने लगते हैं, जब ब्रेस्ट बड बड़े होने लगते हैं उसे क्या कहते हैं अपन, उसे कहते हैं अपन थेलार्की। समझ में आ गया, उसे क्या कहते हैं अपन, उसे कहते हैं अपन थेलार्की। जब ब्रेस्ट बड बढ़ने लगते हैं उसे कहते हैं अपन थेलार्की। समझ में आ गया, उसे कहते हैं अपन थेलार्की। और जब पहली बार मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, यानी कि जब पहली बार मेंस्ट्रुअल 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 जो ब्लीडिंग होती है, पहली बार जो एमसी आती है, पहली बार मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अपन मिनार्की। उसे क्या कहते हैं अपन? मिनार्की। समझ में आ गया। यहाँ पर अपन अपना आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे अपना क्या आंसर रहेगा? तो यहाँ पर पूछ रहा है पहली बार प्यूबिक हेयर आने को, तो पहले बार प्यूबिक हेयर आते हैं तो उसे कहते हैं अपन एडेनार्की। समझ में आ गया ये चीजें। सबसे पहले फीमेल के अंदर जब प्यूबर्टी आती है तो उसमें सबसे पहले फर्स्ट में ब्रेस्ट बड आते हैं। समझ में आ गया क्या आते हैं? फर्स्ट में ब्रेस्ट बड आते हैं, सेकंड में ये कौन से प्यूबिक हेयर आते हैं, और थर्ड में एमसी आती है। क्या आती है? एमसी आती है। समझ में आ गया। चलो यहाँ पर बात करते हैं, which organ of female homologous to male scrotum. मादा का कौन सा अंग नर के अंडकोश के समान रूप में होता है? जो मादा होती है, जो फीमेल होती है, उसका कौन सा अंग अंडकोश के समान होता है? अंडकोश यानी कि मेल का जो अंडकोश है उसके समान होता है। जो जो मेल का जो अंडकोश है, ठीक है, यानी कि मेल का जो अंडकोश है, यानी कि जो मेल का जो अंडकोश है, ये अंडकोश है, इसके समान कौन सा अंग होता है महिला का? ये अंडकोश है, ठीक है, समझ में आ गया, अंडकोश, ठीक है, अंडकोश। तो महिला का इसका समान कौन सा अंग होता है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है लेबिया मेजोरा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है, लेबिया मेजोरा। तो इसका जो समान अंग होता है वो होता है लेबिया मेजोरा। मैंने अभी आपको बताया था ये लेबिया माइनोरा है, है ना, ये लेबिया माइनोरा, ये क्लाई, ये क्या है, ठीक है, तो लेबिया माइनोरा जो ये यहाँ पर लेबिया मेजोरा, तो ये जो बाहर वाला अंग है, इस ये अंग जो फीमेल के किसके तरह होती है? मेल के अंडकोश के समान, लेबिया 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 मेजोरा। समझ में आ गया, मेजोरा मेजोरा, ये लेबिया मेजोरा, ठीक है, ये लेबिया मेजोरा जो अंग ये है, ये अंडकोश के समान होता है। चलो देख लेते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। Labia minora and labia majora are, ठीक है, आर फ्यूज्ड, यहाँ पर फ्यूज्ड आएगा, फ्यूज्ड, ठीक है, फ्यूज्ड एट नॉन एज, ठीक है, फ्यूज्ड यानी कि जहां पर फ्यूज्ड होते हैं उसे किस नाम से जानते हैं, ठीक है, यानी कि जहां पर जुड़ते हैं उसे किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है उसे फोर चेट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं उसे अपन? फोर चेट के नाम से जानते हैं। देखो मैंने अभी आपको बताया था, ये तो क्या हो गया, लेबिया मेजोरा हो गया, ये इसके बीच में लेबिया माइनोरा हो गया, ये वेजाइनल ओरिफिस हो गया, ये यूरिथ्रा हो गया, ये क्लाइटोरिस हो गया, ठीक है। ये यहाँ पर जो अपन यहाँ बात करें नीचे की ओर जो यहाँ पर जो जुड़ती है लेबिया माइनोरा लेबिया मेजोरा यहाँ पर जुड़ जुड़ती है, इसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे अपन, इसे कहते हैं अपन फोरचिट। इसे क्या कहते हैं अपन, फोरचिट। और पेरिनियम क्या होता है, पेरिनियम क्या होता है, पेरिनियम यानी कि जो एनस और लेबिया के बीच में, वेजाइना के बीच का जो स्पेस होता है, इसे कहते हैं अपन पेरिनियम। इसे क्या कहते हैं अपन, पेरिनियम। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन, काफी महत्वपूर्ण है क्वेश्चन। यहाँ पर बात कर लेते हैं बार्थोलिन ग्लैंड सिचुएटेड, ये काफी इंपॉर्टेंट है, यूपीसीएचओ में पूछा हुआ है। बार्थोलिन ग्रंथियां स्थित होती है, बार्थोलिन ग्रंथियां कहां पर पाई जाती है? तो कहां पर पाई जाती है बार्थोलिन ग्रंथियां? यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है, कहां पर पाई जाती है? बोथ साइड ऑफ वेजाइना, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बोथ साइड ऑफ वेजाइना, ठीक है, वेजाइना के दोनों तरफ पाई जाती है। जो वेजाइना उसके क्या है, दोनों साइड में पाई जाती है। कौन है? बार्थोलिन ग्रंथियां, जो बार्थोलिन ग्रंथियां वो दोनों साइड में पाई जाती है, ठीक है, ऐसे वेजाइना के दोनों साइड में यहाँ पर बार्थोलिन ग्रंथियां होती है, ठीक है। और ये ड्यूरिंग सेक्सुअल, ठीक है, समझ में आ गया, ड्यूरिंग सेक्सुअल, ठीक है, सेक्स के दौरान ये क्या है, लुब्रिकेंट का स्रावण करती है। किसका स्रावण करती है? लुब्रिकेंट का, समझ में आ गया, लुब्रिकेंट का स्रावण करती है सेक्स के दौरान कौन? बार्थोलिन ग्रंथियां। और ये कई आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बार्थोलिन ग्रंथियां पुरुष के किसके समान होती है, तो बार्थोलिन ग्रंथियां पुरुष के किसके समान होती है? ये होती है पुरुष की जो प्रोस्टेट, प्रोस्टेट जो ग्रंथि होती है उसके समान होती है। प्रोस्टेट ग्रंथि जानते हो ना, ऐसे ऐसे ये यूरिनरी ब्लैडर है और यहाँ पर ऐसे प्रोस्टेट ग्रंथि होती है और इसके बाद में यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ऐसे पेनिस होता है, ठीक है। तो इसके बराबर या इनके समान होती है, किसके समान? प्रोस्टेट ग्रंथियों के समान होती है। कौन? बार्थोलिन ग्रंथियां, ठीक है। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को। टिश्यू फाउंड इन वेजाइना, योनि में पाए जाने वाले ऊतक हैं। ये क्वेश्चन भी पहले पूछा जा चुका है कि योनि के अंदर कौन से ऊतक पाए जाते हैं। तो योनि के अंदर कौन से ऊतक पाए जाते हैं, यानी कि योनि के अंदर कौन से ऊतक पाए जाते हैं, तो यहाँ पर आएगा सही आंसर है वो स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम, ठीक है। ये योनि के अंदर पाए जाते हैं। किसके अंदर पाए जाते हैं? ये योनि के अंदर, यानी कि वेजाइना के अंदर पाए जाते हैं। देखो वेजाइना ये क्या होते हैं, एक परतदार होते हैं। ये क्या होता है, ऐसे परतदार होते हैं, ऐसे ऐसे परतदार होते हैं, ऐसे परतदार होते हैं। इसे ये ये टिश्यू पाए जाते हैं किसके अंदर, वेजाइना के अंदर। सीलिएटेड किसमें पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं फेलोपियन, फेलोपियन ट्यूब में। किसमें, फेलोपियन ट्यूब में। और ट्रांजिशनल एपिथेलियम ये किसमें पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं किसमें पाए जाते हैं, ये ये यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिनरी ब्लैडर में। समझ में आ गया, यूरिनरी ब्लैडर में, यानी कि किसके अंदर, यानी कि मूत्राशय के अंदर, मूत्राशय, ठीक है, मूत्राशय के अंदर ये पाए जाते हैं। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। वेजाइना पीएच मेंटेन्ड बाय, ये क्वेश्चन भी अभी यूपीसीएचओ का एग्जाम था उसके अंदर पूछा हुआ है, ये पहले कई बार पूछा हुआ है। वेजाइना का पीएच किसके द्वारा मेंटेन होता है, तो मैं वेजाइना का पीएच किसके द्वारा मेंटेन होता है, वो सही आंसर क्या होगा यहाँ पर, डोडरलिन बेसिलाई, ठीक है। ये डोडरलिन बेसिलाई क्या होता है, वेजाइना के अंदर पाया जाता है। कहां पर पाया जाता है ये, ये वेजाइना के अंदर पाया जाता है। और वेजाइना के अंदर जो पाया जाता है वहां पर क्या करता है, ये वेजाइना के अंदर एसिडिक पीएच मेंटेन करने का काम करता है। एसिडिक, समझ में आ गया, एसिडिक पीएच मेंटेन करने का काम करता है ताकि और दूसरे जीवाणुओं की ग्रोथ ना हो, ठीक है। चलते हैं अपन next question.
The vagina pH in non pregnant women. दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, आपसे यहाँ पर पूछा है गर्भवती महिलाओं में, सॉरी यहाँ प्रेग्नेंट वुमेन पूछा है, गर्भवती महिलाओं में योनि का पीएच होता है। तो योनि का पीएच कितना होता है गर्भवती महिलाएं, स्पेशली आपसे क्या पूछा है यहाँ पर, गर्भवती महिलाएं। तो आप ऐसे एग्जाम के अंदर कंफ्यूज मत हो जाना, चाहे नॉन प्रेग्नेंट पूछे, नॉन प्रेग्नेंट, ठीक है, प्रेग्नेंट पूछे या नॉन प्रेग्नेंट पूछे, दोनों में योनि का जो पीएच होता है, योनि का जो पीएच होता है वो समान होता है। क्या होता है, समान होता है, यानी इक्वल होता है। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जा, मत हो जाना, ठीक है। योनि का पीएच कितना होता है, 3.4 से 4.5, समझ में आ गया। ये योनि का पीएच होता है, यानी कि ये एसिडिक पीएच होता है। एसिडिक क्यों होता है, क्योंकि और कोई दूसरा जीवाणु वहां पर ग्रोथ ना करे। बात कर लेते हैं next question, holopyriform muscular organ is, खोखला पायरीफॉर्म अंग है, ठीक है, खोखला, खोखला पायरीफॉर्म अंग कौन सा है, ठीक है, योनि, urinary bladder, uterus, fallopian tube. तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे बता दीजिए सही आंसर कौन सा खोखला पेशी अंग है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है यूट्रस, ठीक है। इसको होलो मस्कुलर ऑर्गन, क्योंकि ये क्या होता है, ऐसे होता है पूरा, है ना, ऐसे होता है पूरा, ऐसा है, इसलिए इसे क्या होता है, ये पेशीय रूप में होता है, ऐसे खोखला ऑर्गन होता है, इसे कहते हैं अपन यूट्रस, ठीक है, इसे क्या कहते हैं अपन, यूट्रस, यानी कि गर्भाशय। चलो चलते हैं अपन next question, normal weight of uterus, ठीक है, सामान्य गर्भाशय का वजन है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ईएसआईसी के एग्जाम में पूछा हुआ है, यूपीपीएससी में भी पूछा जा सकता है। गर्भाशय का सामान्य वजन कितना होता है, तो गर्भाशय का सामान्य सामान्य वजन कितना होता है, 60 ग्राम। जो गर्भाशय आप देख रहे हैं ना, इसका जो वजन है वो कितना होता है, 60 ग्राम होता है। समझ में आ गया, कितना होता है, 60 ग्राम होता है। बात कर लेते हैं next question, muscular layer of uterus is, गर्भाशय की पेशीय परत है, यानी कि गर्भाशय की कौन सी पेशीय परत है, बता दीजिए इसका आंसर। आप आंसर बताइए, तब तक मैं डायग्राम आपके सामने बनाता हूं। तो गर्भाशय की कौन सी लेयर पेशीय लेयर होती है, बता दो। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, गर्भाशय की कौन सी लेयर होती है पेशीय लेयर, बताइए। यहाँ पर फटाफट आपको आंसर देना है, गर्भाशय की कौन सी लेयर पेशीय लेयर होती है, ठीक है। तो पेशीय लेयर कौन सी होती है, यहाँ पर, यहाँ पे सही आंसर है वो है, देखो यहाँ पर जो सही आंसर है वो, वो है कौन सा है, ये आपको रेड रेड दिखाई दे रही होगी, ये होती है पेशीय लेयर, यानी कि ये तो होगी पेरीमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, ठीक है, पेरीमेट्रियम, और ये होगी मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, समझ में आ गया, और ये होगी एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, समझ में आ गया, एंडोमेट्रियम। तो जो बाहर वाली जो लेयर हो, सॉरी जो मसल्स मायो में से दिख रहा होगा आपको मायोमेट्रियम, यानी कि मसल्स वाली लेयर है, इसी के अंदर क्या पाई जाती है, मसल्स पाई जाती है। जब प्रेगनेंसी होती है यानी डिलीवरी होती है, उस टाइम पे यह क्या करती है, संकुचन करती है। क्या करती है, ये संकुचन करती है, ठीक है।
बात करते हैं यहाँ पर जाइगोट इंप्लांट इन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जाइगोट कहाँ इंप्लांट होता है? तो जाइगोट कहां पर इंप्लांट होता है? सही आंसर क्या होगा इसका? जाइगोट कहां पर इंप्लांट होता है? तो बता दीजिए इसका सही आंसर क्या है। यहाँ पर जाइगोट कहां पर इंप्लांट होता है? यहाँ पर जो सही आंसर है वो है कहां पे? अपर पार्ट ऑफ यूट्रस, ठीक है, अपर पार्ट ऑफ यूट्रस, ठीक है, यानी कि जो गर्भाशय होता है, ये गर्भाशय होता है, इसका जो अपर पार्ट होता है, अपर पार्ट होता है यानी कि ऊपर वाला जो पार्ट होता है, यहां पर क्या होता है? इंप्लांट होता है। कौन कौन होता है? जाइगोट, यानी कि जो इंप्लांट होता है कहां पर? यहां पर इंप्लांट होता है, किसमें? अपर पार्ट ऑफ यूट्रस में। बात करें नेक्स्ट, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, length of fallopian tube is, ठीक है, फेलोपियन ट्यूब की लंबाई होती है, तो फेलोपियन ट्यूब की लंबाई कितनी होती है बता दीजिए। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है दस सेमी। कितनी होती है? टेन सेमी होती है। ऐसे यूट्रस होता है, यूट्रस के दोनों साइड में क्या होती है? ऐसे फेलोपियन ट्यूब होती है, ठीक है, ऐसे दोनों साइड में क्या है? फेलोपियन ट्यूब जुड़ी रहती है। तो इसकी जो लंबाई होती है वो होती है दस सेमी। समझ में आ गया कितनी होती है? दस सेमी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण, स्टार लगा लेना, हर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। फर्टिलाइजेशन अकर इन, निषेचन किसमें होता है? तो निषेचन कहां पर होता है? इस्थमस, इनफंडिबुलम, यूट्रस, एम्पुला। बता दीजिए कहां पर होता है निषेचन, कहां पर होता है? यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा वो होगा एम्पुला। जो एम्पुला वाला पार्ट है वहां पर होता है फर्टिलाइजेशन। क्या होता है? फर्टिलाइजेशन। समझ में आ गया, वहां पर होता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन किसे कहते हैं? जब स्पर्म, ठीक है, समझ में आ गया, जब स्पर्म और ओवम दोनों मिलते हैं, स्पर्म और ओवम दोनों मिलते हैं, उसे कहते हैं अपन फर्टिलाइजेशन, लाइजेशन। अब आप समझ रहे होंगे ये एम्पुला कौन सा भाग आ गया, ये कौन सी नई रामायण आ गई। तो मैं आपको ये बताता हूँ एम्पुला क्या है। ये ऐसे यूट्रस होता है और यूट्रस के यहाँ पर फेलोपियन ट्यूब होती है और यहाँ पर ऐसे इनफंडिबुलम होती है और ये ऐसे जुड़ी रहती है, दोनों तरफ ऐसे ऐसे क्या है, जुड़ी रहती है। तो ये जो वाला पार्ट होता है, इसका ये जो बीच वाला पार्ट होता है, इसे कहते हैं अपन एम्पुला। इसे क्या कहते हैं अपन? एम्पुला कहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आप ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरी स्क्रीन पर यहाँ पर दिख रहा होगा आपको बहुत सारी प्ले लिस्ट आपके बगल में आ जाएगी, उन प्ले लिस्ट के ऊपर आप क्लिक कर कर ज़्यादा वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलते हैं अपन दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।